हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankushacademy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आज का क्लास है वैदिक संस्कृति। वैदिक संस्कृति का जो काल चला था वो 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व के बीच चला था। ये क्लास हो चुका है, मगर आज का क्लास में हम लोग जानेंगे कि इसका जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो सारा बताएंगे, ताकि आने वाले एग्जाम में इससे जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप इसको अच्छे से अगर कर लीजिएगा तो इससे एक भी क्वेश्चन नहीं छूटा जाएगा। और अगर कोई भी एग्जाम होता है तो हिस्ट्री से क्वेश्चन वैदिक संस्कृति से पूछा ही जाता है, तो आप इसको अच्छे से देखिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। Question number one, question question number one में है कि पूर्व वैदिक या सांस्कृतिक वैदिक का काल किसे माना जाता है? तो इसका आंसर कौन सा होगा? इसका आंसर ए होगा, 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व के बीच। इसका आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर माना जाता है। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर क्या होगा? 1000 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व, तो टू का आंसर बी होगा। क्या होगा? बी होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो थ्री का आंसर बी, श्रेष्ठ या कुलीन, श्रेष्ठ या कुलीन होता है। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रारंभिक आर्यों के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? इसमें चार ऑप्शन है और चारों में से पूछा गया है कौन सा कथन सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन पढ़ते हैं। ए, वे संस्कृत बोलने वाले थे, ये सही है। वे घुड़सवारी क्या करते थे, ये भी सही है। और वे कई झुंडों में भारत पहुंचे, ये भी सही है। और वे मुख्यतः नगरों में निवास करते थे, ये गलत है। तो चार का कौन सा आंसर होगा? डी। चार का answer D. Question number five, इनमें से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो फाइव का आंसर डी, तंबाकू का ज्ञान नहीं था। फाइव का answer D. Question number six, उत्तर वैदिक काल के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर क्या होगा? बी। किस नाम से जाना जाता था? श्रमण। क्वेश्चन नंबर सेवन, वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है। इसमें पूछा गया वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग कौन सा है? तो सेवन, सेवन का आंसर सी, शुल्ब सूत्र। कौन सा है? शुल्ब सूत्र। क्वेश्चन नंबर एट, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो ये ऋग्वेद में दी गई है। किस वेद में दी गई है? ऋग्वेद। तो एट का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? इसमें पूछा गया उत्तर वैदिक काल में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम कौन सा है? तो इस नाइन का आंसर ए, वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद, ये इस तरह के सही क्रम में लिखा गया है। अब क्वेश्चन नंबर टेन, टेन में है कि वेदों की संख्या कितनी है? ये आप लोग जानते ही होंगे, वेदों की संख्या चार है। कितनी? चार है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रि या वेद त्रि कहलाते हैं? तो ग्यारह का आंसर क्या होगा? ए, ऋग्वेद, आयुर्वेद और सामवेद को कहा जाता है वेद त्रि या फिर त्रयी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व में है कि भारत के राजचिन्ह में प्रयुक्त होने वाले शब्द शब्द सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिए गए हैं? ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है, तो मुंडक उपनिषद से लिया गया है। तो ट्वेल्व का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? थर्टीन का आंसर क्या होगा? बी, ऋग्वैदिक ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय था पशुपालन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ सामवेद को कहा जाता है। फोर्टीन का आंसर डी। प्रथम विधि, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रथम विधि निर्माता कौन थे? तो फिफ्टीन का प्रथम विधि निर्माता कौन थे? मनु थे। फिफ्टीन का answer A. Question number sixteen, Krishna भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है कौन सा है? तो सिक्सटीन का बी, श्रीमद् भगवत गीता। कौन था? Shrimad Bhagavad Gita. Question number seventeen, Rigveda में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? तो सेवनटीन का आंसर क्या होगा? ए, गोधन। क्या था? गोधन। सेवनटीन का answer A. Question number eighteen, Rigveda के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिलता है? तो किसमें मिलता है? दसवें मंडल में मिलता है। तो एटीन का आंसर डी, शूद्र का जो उल्लेख मिलता है वो दसवें मंडल में मिलता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या एटीन है। कितना है? एटीन। तो नाइनटीन का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना थी? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर क्या होगा? प्रकृति। तो ट्वेंटी का आंसर ए, प्रकृति। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो ट्वेंटी वन का आंसर ए, इंद्र का प्रयोग हुआ है। किस? इंद्र का। ये सारे जितने भी क्वेश्चन हैं वो सारा एग्जाम में पूछा हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। अब क्वेश्चन नंबर अब question number twenty two, twenty two Shulba Sutra किस विषय से संबंधित पुस्तक है? ये जो पुस्तक है वो किससे संबंधित है? तो ज्यामिति से। तो ट्वेंटी टू का answer A. Question number twenty three, अस्तो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्यु में कहाँ से लिया गया? ये जो अस्तो मा सद्गमय है वो कहाँ से लिया गया है? तो उपनिषद से लिया गया है। तो इसका आंसर ए होगा, ट्वेंटी थ्री का A. Question number twenty four, Arya Bharat में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे, तो कहाँ बसे थे? तो पंजाब में बसे थे। ट्वेंटी फोर का आंसर सी। अब question number twenty five, twenty five में कि सूची वन और सूची टू को मिलाइए। तो हड़प्पा, हड़प्पा किस नदी के किनारे है? तो रावी नदी के किनारे। तो ट्वेंटी वन का जो आंसर होगा वो ए होगा, ए होगा। हड़प्पा रावी नदी के किनारे। ऋग्वेद में अग्निकर्ता को होता या होत्री कहा जाता था। आयुर्वेद में अर्धवयुर कहा जाता था। सामवेद में उगदाता और अथर्ववेद में ब्रह्मा कहा जाता था। अब question number twenty six, twenty six में है कि वेदों को अपरूप क्यों कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा ए, क्योंकि वेदों की रचना देवताओं द्वारा की गई है। Question number twenty seven, twenty seven वैशेषिक दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो उल्लक या कनाद। कौन थे? उल्लक या कनाद थे। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो ये जैमिनी थे। कौन थे? जैमिनी थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, वेदांत या उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो बादरायण। क्वेश्चन इस तरह पूछा जाता है कि उत्तर मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक कौन थे? तो बादरायण। तो ट्वेंटी नाइन का answer B. Question number thirty, Rigveda का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो थर्टी का सी, नौवां मंडल। नौवां मंडल सोम को समर्पित है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध, दस राज युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया? तो ये पुष्पनी नदी के पुरुष पुरुषनी नदी के तट पर लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, धर्म शास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या थी? थर्टी टू का आंसर क्या होगा? बी, वन बाय फोर। क्या था? वन बाय फोर। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, आठ सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा हुआ है? तो ये ब्राह्मण युग से जुड़ा हुआ है। किस युग से जुड़ा हुआ है? ब्राह्मण युग से जुड़ा हुआ। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उचित हुई है? तो ये धर्मशास्त्र के काल में। थर्टी फोर का answer D. Question number thirty five, Asia Minor स्थित बोगाज कोई का महत्व इसलिए है, तो इसका आंसर ए होगा, ए ए। वहाँ जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उसमें चार वैदिक देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र का उल्लेख मिलता है। अब अब क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, thirty six में है कि गायत्री मंत्र देवी श्रवित को संबोधित किस पुस्तक में मिलता है? ये किस पुस्तक में मिलता है? तो ऋग्वेद। इसका आंसर क्या होगा? ऋग्वेद। ए नंबर आंसर, ये नंबर आंसर होगा ऋग्वेद। अब question number thirty seven, thirty seven में है कि न्याय दर्शन को प्रचारित किया था, किसने न्याय दर्शन को प्रचारित किया था? तो गौतम ने। किसने किया था? गौतम ने। तो थर्टी, थर्टी सेवन का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, प्राचीन भारत में निक्स के नाम से जाने जाते थे। निक्स के नाम से किसे जा, जाना जाता था? तो स्वर्ण आभूषण, स्वर्ण आभूषण। तो थर्टी एट का आंसर ए होगा, स्वर्ण आभूषण। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, योग दर्शन के प्रतिपादक हैं। योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? तो पतंजलि। कौन? पतंजलि। तो थर्टी नाइन का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी, उपनिषद पुस्तकें हैं, ये जो उपनिषद पुस्तकें हैं वो किस पर आधारित है? तो दर्शन पर आधारित है। किस पर आधारित है? दर्शन पर। तो फोर्टी का आंसर डी होगा। अब question number forty one, forty one में है कि सूची वन और सूची टू के साथ सुमेलित कीजिए एवं नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही आंसर। तो इसका जो आंसर होगा वो ए होगा। कौन सा होगा? ए।
ए। ऋग्वेद स्रोत एवं प्रार्थनाएं हैं, आयुर्वेद में स्रोत एवं कर्मकांड है, सामवेद में संगीतमय स्रोत है और अथर्ववेद में तंत्र मंत्र एवं वशीकरण है। अब क्वेश्चन नंबर 42, 42 आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी है। इसमें सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सा है? तो सिंधु। 42 का आंसर ए होगा। क्या होगा? 42 का ए। अब क्वेश्चन नंबर 43, उपनिषद काल में राजा अश्वपति शासक थे। ये कहाँ के शासक थे? तो केकय के। कहाँ के? केकय के। तो 43 का आंसर बी, 43 का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर 44, ज्ञान अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? तो 44 का आंसर क्या होगा? सी, कठोपनिषद। किसमें? सी, कठोपनिषद। अब क्वेश्चन नंबर 45, अब क्वेश्चन नंबर 45, वैदिक नदी कुंभा काबुल का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? तो ये अफगानिस्तान में। कहाँ होना चाहिए? अफगानिस्तान में। तो क्वेश्चन 45 का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर 46, कपिल मुनि द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली था, कौन सा था? तो सांख्य दर्शन। सांख्य दर्शन 46 का बी, सांख्य दर्शन। अब क्वेश्चन नंबर 47, भारत के किस स्थल की खुदाई से लोह धातु के प्रचलन का प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं? तो कहाँ से? तो इसका 47 का बी, अंत अतरंजी खेड़ा। कहाँ से? अतरंजी खेड़ा से मिला है। अब क्वेश्चन नंबर 48, निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो, तो सामवेद पर। तो 48 का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर 49, निम्नलिखित में से कौन प्रस्थानत्रयी में शामिल नहीं है? इसमें कौन सा शामिल नहीं है? तो भागवत शामिल नहीं है। किसमें? भागवत शामिल नहीं है। इधर भागवत गीता शामिल है, ब्रह्मसूत्र और उपनिषद शामिल है। और कर्म का सिद्धांत संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 50, कर्म का सिद्धांत संबंधित है, वो किससे संबंधित है? मीमांसा से। किससे? अब क्वेश्चन नंबर 51, सुमेलित कीजिए। इसमें फिर सुमेलित करना है तो 51 का आंसर कौन सा होगा? ए।
ए। ए का अर्थ वेद का थ्री औषधियों से संबंधित है। ऋग्वेद ईश्वर महिमा है। आयुर्वेद आयुर आयुर आयुर्वेद का टू बलिदान विधि और सामवेद का संगीत। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो ये चिकित्सा से संबंधित है। किससे? चिकित्सा से। तो फिफ्टी टू का आंसर सी हुआ। अब विधि विधि क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है, ये किससे पता चलता है? आयुर्वेद से पता चलता है। तो फिफ्टी थ्री का आंसर डी। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, वैदिक युगीन सभा, वैदिक युगीन सभा क्या थी? तो मंत्री परिषद थी। क्या थी? मंत्री परिषद थी। फिफ्टी फोर का आंसर सी। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव, वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय लोकप्रिय शासन प्रणाली थी, तो कौन सा था? गणतंत्र। कौन सा था? तो गणतंत्र। तो फिफ्टी फाइव का आंसर सी। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ये आप लोग सबको ही जानते होंगे, ऋग्वेद। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन में है कि निम्नलिखित में से कौन भारतीय दर्शन के आरंभिक विचारधारा है? कौन सा आरंभिक विचारधारा है? तो फिफ्टी सेवन का ए, सांख्य। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति हुई है। किसमें अभिव्यक्ति हुई है? तो वैदिक युग में। कहाँ पे? वैदिक युग में हुई है। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन, निम्नलिखित में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई? तो इसमें कौन सा है जो व्यवहार में नहीं लाई गई है? लुहार। तो फिफ्टी नाइन का आंसर डी। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में है कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटी में है कि सुमेलित कीजिए। तो सिक्सटी का आंसर ए, सिक्सटी का आंसर ए। ए है कि आयुर्वेद, ऋग्वेद, धनुर्वेद, आयुर्वेद, गंधर्ववेद, सामवेद और शिल्पवेद, अर्थशास्त्र का अथर्ववेद। इसमें है कि ये सारा उपवेद है, इधर संबंधित वेद है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी one, sixty one में कि ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल कहा जाता है? तो दो से सातवें मंडल को गोत्र मंडल या फिर वंश मंडल कहा जाता है। दो से सात, तो सिक्सटी वन का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन है? तो ये अथर्ववेद में है। किसमें? अथर्ववेद में। तो सिक्सटी टू का आंसर डी।
अब question number sixty three, sixty three में है कि आर्य शब्द इंगित करता है, ये शब्द इंगित करता है तो श्रेष्ठ वंश को। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? सिक्सटी फोर का दस मंडल। कितने हैं? दस मंडल। सिक्सटी फोर का answer D. Question number sixty five, Arya Bharat में संभवतः आए थे, ये मध्य एशिया से आए थे, तो सिक्सटी फाइव का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? तो ये आयुर्वेद। कौन सा? आयुर्वेद। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, सभा और समिति प्रजापति की दो पुत्रियां हैं, पुत्रियां थी का उल्लेख किस वेद में मिलता है? ये अथर्ववेद में मिलता है। तो सिक्सटी सेवन का आंसर डी। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट, ऋग्वेद, ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी थी? तो ये विध विदत थी। कौन सी? विदत। तो सिक्सटी एट का आंसर सी। अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, ब्राह्मण ग्रंथों में सर्वाधिक प्राचीन कौन सा है? तो ये शतपथ ब्राह्मण। कौन सा है? शतपथ ब्राह्मण। तो सिक्सटी नाइन का भी। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? तो ये उत्तर वैदिक काल में। कब आई? उत्तर वैदिक काल में। तो सेवेंटी का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, अनुलोम विवाह का अर्थ है, ये विवाह का अर्थ क्या है? तो इस विवाह में उच्च इस विवाह में उच्च वर्ण पुरुष और निम्न वर्ण नारी के साथ विवाह। तो सेवेंटी वन का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, प्रतिलोम विवाह तब माना जाता है, तो प्रतिलोम विवाह जब उच्च वर्ण की नारी और निम्न वर्ण के पुरुष के साथ विवाह कर लेती है। तो सेवेंटी टू का आंसर बी। कौन सा? बी। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, वैदिक युग में यव कहा जाता है, किसको कहा जाता है? तो जौ को। किसको? जौ को। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर, व्रीहि शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये चावल के लिए प्रयुक्त हुआ है। किसके लिए? तो चावल के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, अथर्व का अर्थ है, तो ये पवित्र जादू। इसका अर्थ क्या है? पवित्र जादू। तो सेवेंटी फाइव का आंसर ए। अब question number seventy six, seventy six में कि सुमेलित कीजिए, तो इस सेवेंटी सिक्स का आंसर ए।
ए का आंसर ए होगा शिक्षा ध्वनि शास्त्र, कल्पसूत्र का कर्मकांड, निरुक्ष निरुक्त का शब्द उत्पत्ति शास्त्र और छंद का छंद शास्त्र। अब क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रच, रचनाकार कौन है? तो ये आप लोग भी जानते होंगे क्योंकि इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पाणिनि कौन थे? पाणिनि। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, निम्न में से कौन सी स्मृति प्राचीनतम है? तो मनुस्मृति, मनुस्मृति सबसे प्राचीनतम है। अब question number seventy nine, question number seventy nine में है कि आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? तो ये रामायण को दी जाती है। किसे दी जाती है? रामायण को दी जाती है। क्वेश्चन नंबर एट्टी, प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो मत्स्य पुराण सबसे पुराना पुराण है। कौन सा? मत्स्य पुराण। तो एट्टी का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर eighty one, eighty one में कि ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी किसे माना जाता है? तो सरस्वती को सबसे पवित्र नदी माना जाता है। एट्टी वन का आंसर बी। अब क्वेश्चन नंबर एटी टू, वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी। वैदिक युग की सबसे आधारभूत इकाई क्या थी? तो कुल या कुटुंब, कुल या कुटुंब। अब क्वेश्चन नंबर eighty three, eighty three में है कि ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में ढाई सौ सूक्तों की रचना की गई है। तो इंद्र, इंद्र। एटी थ्री का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर एटी फोर, किस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुलंघी कहा गया है? तो किसमें कहा गया है? अथर्ववेद में। किसमें? अथर्ववेद में। तो एटी फोर का आंसर डी। अब क्वेश्चन नंबर eighty five, eighty five में किस रचना में नारी को सूरा और पंसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया है? तो इसका आंसर ए, मैत्रायणी संहिता। अब क्वेश्चन नंबर एटी सिक्स, उत्तर वैदिक काल में किस देवता को सर्वोच्च स्थान प्राप्त था? उत्तर वैदिक काल में प्रजापति को सबसे सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। तो एटी सिक्स का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर eighty seven, eighty seven में है कि सुमेलित कीजिए, सुमेलित कीजिए। तो एटी सेवन का आंसर ए। ए में कि राजसूय यज्ञ राज्य के सिंहासन सिंहासन रोह से संबंधित है। अश्वमेध यज्ञ राजनीतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ है। वाजपेयी यज्ञ है शौर्य प्रदर्शन वे प्रजा के मनोरंजन मनोरंजन कराने वाला किया जाने वाला यज्ञ, अग्निष्टम यज्ञ है देवताओं को प्रसन्न करने। तो 87 का आंसर ए। अब क्वेश्चन नंबर 88, सूची वन और सूची टू को के साथ सुमेलित कीजिए। तो इसका भी आंसर ए होगा, आंसर ए। परुष्णी, रावी, सतुद्री, सतलज, अक्षनी, चिनाब, विपाशा, व्यास। इसमें है कि पुराना नाम है नदी का। अब क्वेश्चन नंबर 89, संस्कारों की कुल संख्या कितनी है? तो सोलह। संस्कारों की कुल संख्या कितना है? सोलह। 89 का आंसर सी। अब क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, नाइनटीन में है कि सुमेलित कीजिए, तो 19 का आंसर ए, 19 का आंसर ए होगा। आप इसको अच्छे से देख लीजिए। इसमें जितने भी एग्जाम पूछे जाते हैं, इसमें जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप इसको अच्छे से कीजिए और आने वाले एग्जाम में इससे क्वेश्चन जरूर बनेंगे। और दोस्तों के साथ और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। Thank you.